आज बुद्ध वार है श्री गणेश का वार है सच्चा ये दरबार है श्री गणेश को जो भी ध्यावे उसका वेड़ा पार है विगन विनायक मंगल दायक गौरी पुत्र गणेश है सबसे पहले पुझे जाते श्री गणेश प्रतमेश है आपकी जै जैकार है श्री गणेश का वार है सच्चा ये दरबार है श्री गणेश को जो भी ध्यावे उसका वेड़ा पार है श्री गणेश का वार है श्री गणेश का वार है सच्चा ये दरबार है श्री गणेश को जो भी ध्यावे उसका वेड़ा पार है रिगवकर सानी निपसानी जग सुखदाता कार्टिक भराता आपके पिता महेश है काम द्रोध मद लोव कुमारे हरते सकल कलेश है महिमा अपरंपार है श्री गणेश का वार है सच्चा ये दरबार है श्री गणेश को जो कोई ध्यावे उसका वेड़ा पार है आज बुदवार है श्री गणेश का वार है सच्चा ये दरबार है श्री गणेश को जो भी ध्यावे उसका वेड़ा पार है रिध्य सिद्धी के स्वामी देवा रूप चतुर भुझदारी हो शुभ और लाभ है पुत्र तुम्हारे संतन के हितकारी हो लंबो दर अवतार है श्री गणेश का वार है सच्चा ये दरबार है श्री गणेश को जो भी ध्यावे उसका वेड़ा पार है श्री गणेश का वार है सच्चा ये दरबार है श्री गणेश को जो भी ध्यावे उसका वेड़ा पार है श्री गणेश को जो भी ध्यावे उसका वेड़ा पार है शीश सुशोभित स्वण मुकुट से गले पुष्प की माला है चंदाला लाट पे चम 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 के तन पे पितामबर डाला है बुद्धी का भंडार है श्री गणेश का वार है सच्चा ये दरबार है श्री गणेश को जो भी ध्यावे उसका वेड़ा पार है आज बुद्धवार है श्री गणेश का वार है सच्चा ये दरबार है श्री गणेश को जो भी ध्यावे उसका वेड़ा पार है मा की आज्या मान के तुमने देवों से संग्राम किया शीश कटा दी तुमने लेकिन जुकने का नहीं नाम लिया मा का पहरेदार है श्री गनेश का वार है सच्चा ये दरवार है श्री गनेश को जो कोई ध्यावे उसका बेडा पार है आज बुद्वार है श्री गनेश का वार है सच्चा ये दरवार है श्री गनेश को जो बीध्यावे उसका बेडा पार है आज बुद्वार है श्री गनेश का वार है सच्चा ये दरवार है शेगरीश को जो बीध्या में उसका बेडा बाल है तुम्हे मनाते हैं गजानन तुम्हे मनाते हैं गजानन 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 कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं गजानन गजानन कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं आओ पारवती के लाला मुशक वाहन दूंद दूंदाला जब तुम्हारे नाम की माला ध्यान लगाते हैं गजानन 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 कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं आज हम तुम्हे मनाते हैं उमपती शंकर के प्यारे सभख्तों के काज सवारे भख्तों के संग पापी भी तारे जो शरण में आते हैं गजानन गजानन कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं बजानन गजानन कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं पामा मागारे पामा मागारे मागारे रेसा निजारेसा निगत पार रेसा लड्डू पेडा भोग लगावे पांसु पारी भूल चड़ावे पांसु पारी भूल चड़ावे लड्डू पेडा भोग लगावे हाथ जोड सब करे बंदना भोग लगाते हैं गजानन करदो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं गजानन करदो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं सुन है लंबी कान है चोड़े बगतों के घर आते दोड़े सुन है लंबी कान है चोड़े बगतों के घर आते दोड़े लगते प्यारे सोने सोने पार लगाते हैं गजानन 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 कर दो बेडा पार आज हम तुम्हे मनाते हैं रूप चतुर भुज घारी गजानन कर में लिए एक उठार भक्त जनों की रक्षा करते असरों का संभार जै जै गणेश गिर जानन दन रिधी सिधी के प्यारे ग्रिपा करो है एक दन्त हम आए शरण तुम्हारे जै गणेश गिर जानन दन रिधी सिधी के प्यारे प्रिपा करो है एक दन्त हम आए शरण तुम्हारे रिधी सिधी के प्यारे जै गणेश भगवार जै गणेश भगवार अश्ट विनायक रूप में है प्रभु अपने दन्त हम आए शरण दन्त हम आए शरण दन्त हमें जब अवतार लिया अश्ट विनायक रूप में है प्रभु आपने जब अवतार लिया असुर जनों को मार गिराया भक्तों का उधार किया मुशक सवारी लेकर आते जब जब भक्त पुकारे कृपा करो है एक दन्त हम आए शरण तुम्हारे रिद्धी सिर्धी के प्यारे प्रिपात रोहे एक दन्त हम आए शरण तुम्हारे रिद्धी सिर्धी के प्यारे सबसे बड़े हैं मात पिताई सारे जग को बत लाए मात पिता की सेवा करके गणा ध्यक्ष का पद पाए सबसे बड़े हैं मात पिताई सारे जग को बत लाए मात पिता की सेवा करके गणा ध्यक्ष का पद पाए बलबुधिवित्या दोचमकाओ इसमत के सितारे कृपात रोहे एक दंत हम आए शरण तुम्हारे रिधी सिद्धी के प्यारे कृपात रोहे एक दंत हम आए शरण तुम्हारे रिधी सिद्धी के प्यारे जैगरीश बद्वार जैगरीश बद्वार अन्दल सलता विख्रद आशक जैगरीश बद्वार अन्धन वैभो ऐश्वर्य से भरते हो भंडार प्रभू कार्य सिद्ध करके भगतों पे करते हो उपकार प्रभू अन्धन वैभो ऐश्वर्य से भरते हो भंडार प्रभू कार्य सिद्ध करके भगतों पे करते हो उपकार प्रभू भक्त करे बंदन तेरा भेशिव शंभू के दुलारे रिपातरो हे एक दंत हम आये शरण तुम्हारे रिपातरो हे एक दंत हम आये शरण तुम्हारे रिधी सिद्धी के प्यारे मेरे घर पूजन है मेरे घर कीर्टन है मेरे घर पति आजाओ मेरे घर पूजन है मेरे घर कीर्टन है मेरे घर पति आजाओ रिधि सीदी के संग में शुभ लाभ को भी लाओ मेरे घर पूजन है मेरे घर की दर है मेरे घर पतिया जाओ मेरे घर पूजन है सबसे पहले गड़ पत मैंने तुम्हे पुकारा है सबसे पहले गड़ पत मैंने तुम्हे पुकारा है तकदीर बदलने तुम्हे तकदीर बदलने तुम्हे एक बार तो आजाओ मेरे घर पूजन है मेरे घर की तन है मेरे घर पतिया जाओ मेरे घर की तन है मेरे घर पतिया जाओ मेरे घर पतिया जाओ मेरे घर पतिया जाओ ओ विघन के हरता तुम्ह शुभ मंगल करता तुम्ह ओ विघन के हरता तुम्ह शुभ मंगल करता तुम्ह लडवन का थाल सजा लडवन का थाल सजा प्रभु भोग लगा जाओ मेरे घर पूजन है मेरे घर की तन है मेरे घर पति आजाओ मेरे घर की तन है मेरे घर पति आजाओ तुम धन्य करो प्रभु जी मुझे को दर्शन दे कर मैंने दिल से पुकारा है एक जलक तो दिखलाओ मेरे घर पूजन है मेरे घर की तन है मेरे घर पति आजाओ मेरे घर पूजन है मेरे घर की तन है मेरे घर में पधारो आज ओ प्यारे घर पति जी और फिर्दी सिदी संगले के प्रभू जी जाना रिधी सिधी संग लेके प्रभुजी आजाना आके मेरे सवारों काज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारों आग ओ प्यारे गणपती जी भक्ति भाव से तुमको बुलाओं चर्णों में तेरे शीश जुकाओं भक्ति भाव से तुमको बुलाओं चर्णों में तेरे शीश जुकाओं सब देवों के सरताज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारों आज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारों आज ओ प्यारे गणपती जी आपकी महिमा सब से न्यारी सुन लीजे प्रभु विनय हमारी आपकी महिमा सब से न्यारी सुन लीजे प्रभु विनय हमारी रखिये भक्तों की लाज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारों आज ओ प्यारे गणपती जी लड्डू का भूग जो तुमको चड़ाए उसकी हरिक इच्छा पूरी हो जाए लड्डू का भूग जो तुमको चड़ाए उसकी हरिक इच्छा पूरी हो जाए मेरे दिल पे आपका राज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारों आज ओ प्यारे गणपती जी आपके चर्णों की धूली जो पाए कंकड भी पल भर में ही रा हो जाए आपके चर्णों की धूली जो पाए कंकड भी पल भर में ही रा हो जाए है भक्तों को आप पे नाज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारों आज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारों आज ओ प्यारे गणपती जी मेरी सभी भोल तुम भूल जाना अपनी क्रिपा देवा हम पे बरसाना मेरी सभी भूल तुम भूल जाना अपनी क्रिपा देवा हम पे बरसाना मेरी सभी भूल तुम भूल जाना अपनी क्रिपा देवा सदा बरसाना देते हैं तुम्हें आवाज ओ प्यारे गणपती जी मेरे घर में पधारो आज ओ प्यारे गणपती जी विखन के हरता मंगल करता है गणपती महराज रिद्धि सित्धि के स्वामी देवा पूरण करे काज विखन के हरता मंगल करता है गणपती महराज रिद्धि सित्धि के स्वामी देवा पूरण करे काज आपकी जै गणपती महराज आपकी जै गणपती महराज सभी देवताओं से कहले गणपती पूजे जाते हैं जहां जहां भी जाते हैं शुब मंगल ही कराते हैं भूग लडवन का जो भी लगाए मनोरत उसके पूण हो जाएं एक दंत दयावंत प्रभू मूसक पर रहे विराज रिध्य सित्य के स्वामी देवा पूरण करे काज आपकी जैगन पति महराज क्रूधित हो कर शिव जी ने गनपति जी का सरकाट दिया व्याकुल हुई माँ पारवती तब शिव जी ने एक जतन किया कोधित हो कर शिव जी ने गनपति जी का सरकाट दिया मस्तक हाथी का मंगवाए और गनपति के धड़ पे लगाए मस्तक हाती का मंगवाई और गड़पत के धड़पे लगाई हुआ गजानन के जीवन का फिर से नया आगाज रिद्धी सिद्ध के स्वामी देवा पूरण करिये आज आपकी जैगनपति महराज शादी हेतु पूरी प्रित्वी के चकर साथ लगाने थे मात पिता की करिपरिक्रमा गणपति बड़े सयाने थे शीजी गणपति पे हरशाए रित्धी सिद्धी से शादी कराए सिद्धी सदन गज बदन विनायक जग पे आपका राज रिद्धी सिद्ध के स्वामी देवा पूरण करिये काज आपकी जैगनपति महराज आपकी जैगनपति महराज श्रत्था और विश्वास लिहे सब द्वार तुहारे आते हैं आपकी क्रिपासे भक्त सभी बिन मागें सब कुछ पाते हैं करते हो मुशक की सवारे लीला बपा तुहारे न्यारी पर्दे हो मोशक की सवारी लीला पपा तुम्हारी ज्यारी वंदन करू कर जोड के हे देवों के सर्काज रिध्य सित्य के स्वामी देवा पूरण करिये काज आपकी जै गणपति महराज आपकी जै गणपति महराज गणपति आज पधारोशी रामजी की दुन्न में गणपति आज पधारोशी रामजी की दुन्न में गणपति आज पधारोशी रामजी की दुन्न में मोदक भोग लगाओ शी रामजी की दुन्न में गणपति आज पधारोशी रामजी की दुन्न में गणपति आज पधारोशंग में रिद्धी सिद्धी लाओ गणपति आज पधारोशंग में रिद्धी सिद्धी लाओ सुख आनंद बरसाओ शी रामजी की दुन्न में गणपति आज पधारोशी रामजी की दुन्न में अनुमत आज पधारोश देवा पवनवेग से आओ अनुमत आज पधारोश देवा पवनवेग से आओ बलबुद्धी दे जाओ शी रामजी की दुन्न में गणपति आज पधारोशी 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 रामजी की दुन्न में नारद आज पधारोशी रामजी की दुन्न में गणपति आज पधारोशी रामजी की दुन्न में प्रेम मगन हो जाओ भक्तो रामजी की दुन्न में भक्ति में खो जाओ शी रामजी की दुन्न में गणपति आज पधारोशी रामजी की दुन्न में कीर्टन है मेरे घर आज गज़िए जानन आ जाओ कीतन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ रिथी और सिथी को संग में लाना कीतन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ कीतन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ पूलों से सुन्दर सा आसन सजाया स्वागत में घीका दिया है जलाया पूलों से सुन्दर सासन सजाया स्वागत में घीका दिया है जलाया लड़ू भी लड़ू भी है तैयार की भोग लगा जाओ कीतन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ सब देवों से पहले तुम पूजे जाते मंगल करता विगन हरता का हाते मंगल करता विगन हरता का हाते हम पे भी हम पे भी अपने कृपा प्रगु बरसा जाओ कीतन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ दर्शन की आस लिए अपने मन में मगन हुए सारे भक्ति भजन में मगन हुए सारे भक्ति भजन में बुझ जाए बुझ जाए नैनों की प्यास की दरस दिखा जाओ कीतन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ बस इतनी कृपा करो मेरे देवा करते रहे हम सदा तेरी सेवा करते रहे हम सदा तेरी सेवा अरज अरज करेर विराज रिदे में समा जाओ कीतन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ कीतन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ कीतन है मेरे घर आज गजानन आ जाओ जे हुगणिश जे हुगणिश चड़विवस गड़ शतुर भीव्रत की कहानी सुनो लगाकर ध्यान गड़ चतुर्धी व्रत की कहानी सुनो लगा कर ध्यान श्रद्धा पूर्वक सुनने से हो जाता है कल्यान गड़ शतुर्धी व्रत की कहानी सुनो लगा कर ध्यान गड़ चतुर्धी व्रत की कहानी सुनो लगा कर ध्यान श्रद्धापूर्वक सुनने से हो जाता है कल्यान आप कीजे हो गणपती जी श्री क्रिष्ण जी बोले यदिष्ठिर सुन लो बाते ध्यान से विजे की विने करो व्रत करके श्री गणेश भगवान से श्री क्रिष्ण जी बोले यदिष्ठिर सुन लो बाते ध्यान से विजे की विने करो व्रत करिके श्री गणेश भगवान से भक्त जनो पांड़ों को वनवास काल में बड़ा कष्ट हुआ उस कष्ट को दूर करने के लिए और महा भारत के युद्ध में विजे प्राप्त करने के लिए श्री क्रिष्ण भगवान ने युदिष्ठिर को गणेश शतूर्थी का व्रत करने को कहा साथ ही साथ कथा भी सुनाए श्री क्रिष्ण जी बूले युदिष्ठर सुन्दो बातिर ध्यान से विजेत्य विनेतरों रत करिके शीदरेश बगवान से रत करने के विधी बत लाए द्रोपती को भी कथा सुनाए रग कुल के राजा हरीश्चंद्र थे बड़े ही महान श्रधापूर्वक सुनने से हो जाता है कल्यान आप कीजे हो गणपती जी कथा है राजा हरीश्चंद्र की प्रजा बहुत खुश हाल भरा पड़ा था खुशियों से राजा का शासंकाल प्राचीन काल में एक राजा थे जिनका नाम हरीश्चंद्र था जिनके शासंकाल में कोई दुखी और दरिद्र नहीं था सत्यवादी हरीश्चंद्र के राजी में अधर्म का नामों निशान भी नहीं था भरा था राजा हरीश्चंद्र की प्रजा बहुत खुश हाल भरा पड़ा था खुशियों से राजा का शासंकाल धर्म की रक्षा राजा करते दानवीर ना किसी से डरते रगुकुल के राजा हरीश्चंद्र थे बड़े ही महान श्रधापूर्वक सुनने से हो जाता है कल्यान आप कीजे हो गणपति जी आप कीजे हो गणपति जी एक ब्राम हड था उनके राज मेरी शिशर्मा था नाम पूजा पाठे तपस्या करता रहता सुब हो शाम एक ब्राम हड का उनके राज मेरी शिशर्मा था नाम पूजा पाठे तपस्या करता रहता सुब हो शाम राजा के शाशनकाल में एक रिश्य शर्मा नाम का तपस्यी ब्राम हड रहता था थोड़े ही समय में उसको एक पुत्र हुआ और रिश्य शर्मा कम उम्मर में ही स्वर्गवासी हो गया पुजा पाठे तपस्या करता रहता सुब हो शाम उसकी सुन्दर थी संसान पतनी भी पति ब्रता महान उसकी संदरती संसान पतनी भी पति बता महा अलपायू में ही स्वर्ग सिधारातन से निकले प्राण स्रधापूर्वक सुनने से हो जाता है कल्यान स्रधापूर्वक सुनने से हो जाता है कल्यान आप कीजे हो गनपति जी आप कीजे हो गनपति जी आप कीजे हो गनपति जी पुत्रपाल ने हेतु ब्रामणी भिक्षा मांग के लाए गनेश चतूर थी व्रत करती थी बड़ी ध्यान लगाए पुत्रपाल ने रेतु ब्रामणी भिक्षा मांग के लाए गनेश चतूर थी व्रत करती थी बड़ी ध्यान लगाए भक्त जनुद पती का स्वर्गवास होने के बाद उसकी वुढिया पत्नी भीक मांग कर लाती और लड़ू बनाकर गनेश भगवान को भोग लगाकर चतूर्थी व्रच करती पूजा करते समय हमेशा पुत्र को सुखी रखने का वर्दान गनेश भगवान सी मांगती गनेश चतूर्थी व्रप करती थी बड़ी ही जान लगा गनेश की मूर्थी गले लगाया बच्चा खेलने बाहर आया एक गुमहार बच्चे को पकड़के आवा में दिया डाल श्रधापूर्वक सुनने से हो जाता है कल्या आप कीजे हो गनपती जी आप कीजे हो गनपती जी बच्चे को ना पाई बुढिया रो रो करे विला बुढिया बोली बच्चे की प्रभु रक्षा करना आप प्यारे भक्त जनू एक दिन बुढिया का पाँच वर्ष का अबोध बालक गले में श्री कनेश भगवान की मूर्ती डाल कर खेलने आया उसी समय एक कुमार बच्चे को बली देने की इच्छा से उसे पकड़ कर आवा में डाल दिया बच्चे को ना पाई बुढिया रो रो पड़े विला गुलिया बोली बच्चे की प्रभरक्षा कर ना आ जब कुमार ने आवा हटाया खेलते हुए बच्चे को पाया भैके मारे लगाक आपने देख विधी का विधान श्रधापूर्वक सुनने से हो जाता है कल्यान आप कीजे हो गनपती जी आप की जे हो गणपती जी दर के मारे वो कुमार राजा की पास में आया भरी सभा में राजा को सारी घटना बत लाया जब कुमार आवा हटाने लगता है तो देखता है कि आवा की अंदर बच्चा घुटने भर पानी में कमल के फूल के साथ खेल रहा है ये सब देखकर कुमार डर जाता है और राजा के पास जाकर सारी घटना सुनाता है राजा स्वैन जाकर देखे तो कुमार की बात सही निकलती है दर के मारे वो कुमार राजा के पास में आया बरी सभा में राजा को सारी घटना बत राया राजा मंत्रियों के संग आये देखके बच्चे को घब राये बुढिया बताई बात तो राजा बहुत के समान श्रधा पूर्वक सुनने से हो जाता है कल्यान आप कीजे हो गणपती जी खोया राजे वापस मिल जाए सुनो लगा कर ध्यान मनों कामना पूरी हो ये व्रत है बड़ा महान खोया राजे वापस मिल जाए सुनो लगा कर ध्यान मनों कामना पूरी हो ये व्रत है बड़ा महान भक्त जनो राजा बुढ़िया को अपने पास बुलाते हैं और बुढ़िया आती है सारी घटना बताते हुए कहती है कि ये सब गनेश शतूर्थी के व्रत का फल है जिसकी क्रिपा से मेरा पुत्र सुरक्षित है ये सभी चमतकार सुनने के बाद राजा अपनी प्रजा में घोशना करते हैं कि आज से सभी लोग गनेश शतूर्थी का व्रत श्रधा पूर्वक करेंगे भक्त जनों गनेश शतूर्थी का व्रत करने से भक्तों का धन एश्वरे और वैभाव वापस मिल जाता है और लोगों की सारी मनों कामनाय पूर होती है गोय राज वापस मिल जाए दोनों लगा कर द्रान मनों कामनाय पूरी हो ये व्रत है बड़ा महा श्री गनेश क्रिपाबर साते व्रत करने से खुश हो जाते गनेश शतूर्थी व्रत करेंगे राजा किये ऐलान शद्धा पूर्वक सुनने से हो जाता है कल्यान आप कीजे हो गनपति जी विग्न हर्ता मंगल करता भगवान श्री गनेश सारे देवी देवताओं में जिनकी पूजा सर्व प्रथम की जाती है और जो अपनी बुद्धी मता और चतुराई के लिए जाने जाते हैं हमारी आज की एक कहानी उनकी उसी बुद्धी मता के बारे में है जिसने ये सावित कर दिया था कि उनके जितना बुद्धी मान शायद कोई और नहीं भगवान बोले नात के दोनों सुपुत्र भगवान कार्तिकेन और श्री गनेश जैसे ही युवा वस्ता में पहुँचे उनके बीच एक छोटा सा विवाद हुआ और वो विवाद था शादी का विवाद सर्फ ये था कि पहले शादी किसकी होगी कार्तिके की या गनेश की भगवान शंकर ने एक शर्ट रखी और उस शर्ट को भगवान गनेश अपनी बुद्धी मानी से कैसे जीतते हैं आए सुनते हैं रवी राज की सूमधूर अवाज में गजानन बड़े हिबुधी मान मंगल करता विघन विनाशक शिवजी की संतान गजानन बड़े हिबुधी मान गजानन बड़े हिबुधी मान दोनों पूत्रों को बुलाएं शंभुदानी समझाएं पहले हो शादी किसकी हमने है नियम बनाएं दोनों प्राणों से प्यारें ओ मेरे राज दुलारें सुन लो तुम शर्त हमारी जो जीते बाजी मारें कैसी शर्त रखे शिव शंभो सुनो लगा कर ध्यान गजानन बड़े ही बुदीमान गजानन बड़े ही बुदीमान गजानन बड़े ही बुदीमान शर्त ये थी के पूरी प्रित्वी की परिक्रमागर के जो पहले आ जाएगा शादी उसी की होगी ये सुनते ही काती के प्रित्वी की परिक्रमा करने निकल पड़े मगर गणेश जी वो सोच में पड़ गए कि मेरा भारी भरकम शरीर और मेरी मुसक सवारी के साथ में इस प्रित्वी की परिक्रमा करके पहले कैसे आ पाऊंगा तब गनेश जी ने चतराई से काम लिया और अपनी बुद्धी बता का प्रयोग करते हुए क्या किया आईए सुनते हैं गजानन घर को आए तनिक ना देर लगाए वो आसन सुन्दर बिछा कर पिता माता को बिठाए चरणों में शीश जुकाए वो छपन भोग लगाए पिता माता की परिक्रमा करके गण पती हर्शाए शुब विवाह पहले हो मेरा मांगे ये वर्दान गजानन बड़े ही बुदीमान गजानन बड़े ही बुदीमान पहले तो भगवान श्री गनेश सोचते हैं और फिर अपने माता पिता जी की विधिवत पूजन करके दोनों की साथ बार परिक्रमा करते हैं और कहते हैं लीजे मेरी परिक्रमा तो हो गई तब शंकर जी पूचते हैं पुत्र गनेश तुम्हारी परिक्रमा कैसे हो गई कार्तिके तो अभी आया नहीं और तुमने साथ बार परिक्रमा कर दी और वो भी इस प्रित्वी की तो पुत्र तुम जल्दी जाओ और पूरी प्रित्वी की परिक्रमा करके जल्दी आओ अगर कार्थी के पहले आ गया तो उसकी शादी पहले हो जाएगी फिर तुम मुझसे मत कहना के पिता जी आपने कार्थिके की शादी पहले कर दी मैं वचन बध हूँ वालक ये सुनकर भगवान श्री गनेश ने अपनी बुद्धी का फिर से इस्तिमाल किया और आगे क्या किया आगे की कथा में हम आपको सुना रहे हैं गजानन बोले पिता श्री बात ये मेरी सुनिये हैं जूठ नहीं बोल रहा मैं मेरा विश्वास कीजिए पिता माता की परिक्रमा जो कोई करके आएं पूरी धर्ती की परिक्रमा कफल वो पल में पाएं मैंने पढ़ी ये सारी बातें कहते वेद पुरान गजानन बड़े ही बुधी मान गजानन बड़े ही बुधी मान माता पिता के प्रती भगवान श्री गनेश का ये प्यार देखकर भगवान शंकर उनकी बात को कैसे टालते वो गनेश की शादी पहले करने के लिए राजी हो गए भगवान शंकर ने भी सोचा पुत्र गनेश की बात एकदम सही है तीनों लोकों में माता पिता से बढ़कर और कोई ईश्वर है ही नहीं जो माता पिता को पूछते हैं उनको किसी ईश्वर की जरूरत ही नहीं जो बच्चे अपने माता पिता को प्रेम देते हैं भगवान उनसे प्रेम करते हैं और इसके बाद भगवान शिव ने तुरंट विश्वरूप जी को बलवाया और उनकी दोनों पूत्रियों रिद्धी और सिधी के साथ भगवान श्री गनेश की विवा की तयारी शुरू कर दी और जैसे ही ये बात तीनों लोकों में पता चली सारे देवी देवता खुशी से जूम उठी और अंबर से पूल बरसाने लगे आखिर भगवान भोले नाथ के पुत्र श्री गनेश जी की शादी जो हो रही थी भगवान भोले नाथ की ओसे सभी देवी देवतां को नेनी मंतरन भी जा गया के आप सभी आएं और वरवदू को अपना आशिरवाद दें और उधर रिद्धी और सिध्धी भी अपना विवा भगवान श्री गनेश के साथ तै सुनकर खुशी से खूले नहीं समा रही थी हाई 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 आखिरकार भगवान श्री गनेश उनके पती जो बनने जा रहे थे देवदानव सब आए अप सरान वित्य दिखाए शादी की हुई तैयारे सज रहे गणपती प्यारे दूलह बन गणपती आए रिधि से धी मन भाए शादी संपन हो गई देवता फूल बरसाए रिधि सिधी को पाकर हरशित रिधि सिधी को पाकर हरशित हुए गनेश भगवान गजानन बड़े ही बुधी मान गजानन बड़े ही बुधी मान प्रिये श्रोतान इस कहानी से हमें भगवान श्री गनेश जी की बुद्धी मता का तो पता चला ही एकिल साथ साथ हमें ये भी पता चला कि भगवान श्री गनेश ने भी इस पून शिष्टी से भी उपर अपने माता पिता को रखा और जो लोग अपने माता-पिता को भगवान से उपर रखते हैं, भगवान उन्हें अपने दिल के करीब रखते हैं और इसलिए हम सबको भी अपने माता-पिता जी की सेवा करनी चाहिए और उन्हें हमेशा खुछ रखना चाहिए जै श्री गणेश